Diwali के समय में हर घर परिवार में हर सदस्य कुछ न कुछ अपने घर में खरीदी करता है और Diwali के समय खरीदी करना भी चाहिए, इसे शुभ माना गया है। ज्योतिष शास्त्र और धर्म के धर्मशास्त्रों के अनुसार Diwali के समय में कुछ खरीदना तेरह गुना फल फायदा उसका बताया गया है। इसीलिए आज हम बात करेंगे कि किन राशि वालों के लिए इस Diwali पे खरीदना अति शुभ माना गया है, जिससे मां लक्ष्मी जी की उनके ऊपर कृपा बनी रहेगी, भविष्य में उनके ऊपर मां लक्ष्मी जी का आशीर्वाद बना रहेगा। प्रॉपर्टी जो है वो तुला राशि वालों के लिए सर्वश्रेष्ठ समय है खरीदने के लिए। तुला राशि वाले अपने निजी कार्यों के लिए, जैसे आप अगर आप कोई मकान बना रहे हैं, मकान खरीद रहे हैं, कोई प्लाट खरीद रहे हैं, तो वह तुला राशि वालों के लिए सर्वश्रेष्ठ समय है। साथ ही वृश्चिक राशि वालों के लिए भी यह समय काफ़ी सर्वश्रेष्ठ है। वृश्चिक राशि वाले भी प्रॉपर्टी में अपना पैसा लगा सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर वृश्चिक राशि वाले विशेष तौर पर अगर इस ऐसी प्रॉपर्टी में पैसा लगाए जो व्यापार हो, कमर्शियल हो, जो भविष्य में उन्हें व्यापार में लाभ दे, तो अगर वृश्चिक राशि वाले इस समय में अगर कोई प्रॉपर्टी में पैसा लगाते हैं तो निश्चित ही भविष्य में उन्हें इस प्रॉपर्टी से व्यापार में काफ़ी लाभ होगा, काफ़ी फ़ायदा होगा। साथ ही सिंह राशि वाले भी अपनी प्रॉपर्टी में पैसा लगा सकते हैं, अपने प्रॉपर्टी में पैसा खर्च करके खरीदी Diwali के समय में कर सकते हैं। कर्क राशि वाले वाहन खरीदते हैं तो काफ़ी अच्छा माना गया है। कर्क राशि वाले ज़्यादातर जो है वो अपनी जीवन साथी के लिए वाहन खरीद सकते हैं या अपने निजी कार्यों के लिए भी वाहन खरीद सकते हैं। साथ ही कुंभ राशि वालों के लिए भी वाहन खरीदना काफ़ी सर्वश्रेष्ठ है। कई लोग, कई मतों में बताया जाता है कि कुंभ राशि वालों को तो अभी साढ़े साती चल रही है, इसलिए वाहन खरीदना अच्छा समय नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आपकी जन्म पत्रिका में शनि अच्छी स्थिति में है, शनि अच्छा लाभदायक है, योगकारी है, तो आपके लिए वाहन खरीदने का समय यह सर्वश्रेष्ठ है। आप अभी Diwali पे अगर कोई वाहन खरीदते हैं और वो वाहन भी कमर्शियल हो, व्यापारिक स्थिति दृष्टिकोण से हो, जो आपको व्यापार में लाभ दे, तो अगर आप ये कुंभ राशि वाले इस समय वाहन खरीदते हैं तो उन्हें भी काफ़ी फ़ायदा होगा, अच्छी स्थिति में लाभ होगा। इसके बाद हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक सामान की। इलेक्ट्रॉनिक सामान का इस Diwali पे इतना ज़्यादा बाजार उछाल नहीं रहेगा, फिर भी मिथुन राशि और कन्या राशि वाले जो है इस Diwali के समय में इलेक्ट्रॉनिक सामान का खरीदी करेंगे तो काफ़ी अच्छा लाभ होगा। इन राशि वाले जातकों को ही खरीदी करेंगे तो काफ़ी अच्छा लाभ होगा, अन्य लोगों को कम लाभ होगा। अभी वर्तमान का समय साज सजावट का समय नहीं है, क्योंकि शुक्र जो है वो अपनी नीच राशि में विचरण कर रहा है। तो अभी आप लोगों को अति आवश्यक साज सजावट की चीज़ें, घर के घरेलू आवश्यक चीज़ें हैं, उन्हीं को खरीदें। ज़्यादा पैसा अभी ना लगाएं, क्योंकि ऐसी चीज़ें जो है वो ज़्यादा समय के लिए नहीं चलेगी, आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। और साथ में महिलाओं से जुड़ी हुई जो प्रोडक्ट चीज़ें हैं उन्हें भी अभी आप खरीदने से परहेज करें। अगर आप कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट करते हैं अपनी घर को सजाने के लिए, अपनी दुकान को सजाने के लिए, तो शायद वो अभी समय सही नहीं है, इसलिए आपको सतर्क रहना चाहिए, सावधान रहना चाहिए। अभी जो है आप अपना छोटा सा खर्च करके छोटी मोटी चीज़ें से ही अपने घर और दुकान को सजाइए।
Deepak Pandey, Local18, Khargone.